दोस्तों मान लो कि आप कोई वीडियो रिकॉर्ड किये और उसके लेफ्ट साइड या राइट साइड या उपर टॉप में या बॉटम में कोई भी ऐसा फूटेज रिकॉर्ड हो गया है जो नहीं होना चाहिए था और बाकी का जो फूटेज है जो सेंटर वाला है वो वीडि चीज बताने वाला हूँ हेलो दोस्तों मेरा नामे सुनी लोरिक बर फिर से आपका स्वागत करते हूं अपने इस वीडिव चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे कि कैसे आप काइन मास्टर एप्लिकेशन के थ्रू आप अपने वीडियो को क्रॉप कर सक करते हैं तो चलिए आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इसके लिए हमें सबसे पहरे काइन मास्टर एप्लिकेशन को ओपन करना है इसके बाद यहां पर सेंटर में आपको बड़ा सा दिखेगा प्लस का आइकन इस पर आपको एक बार क्लिक करना है इसके बाद मै यहां से अपना वो वीडियो सेलेक्ट करना है जिस वीडियो को आप क्रॉप करना चाते हैं तो चलिए मैं यहां पर कैमरे पर क्लिक करता हूँ क्योंकि मैं कैमरे में एक वीडियो रिकॉर्ड किया हुआ हूँ जिसका बैक्राउंड थोड़ा सा काटना है crop करना है, तो यह मैंने select कर लिया अपना video, right click करना है यहाँ पर, इसके बाद यह video हमारे timeline में आ गया है, इसके बाद इस video को drag करके starting में लाएंगे, और इस video को एक बार हम play करके देखते हैं, कैसा है, तो यहाँ से play किये, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, दोनों तरफ move करने के लिए, देखिए, यहाँ यह वाला part सही है center का, तो इसको अलग करना है, इसके लिए हम यह क्या करेंगे, यहाँ पर click करेंगे, इसके बाद कैंची के बगल में आप देख सकते है, pen and zoom का option, इस पर click करेंगे, इसके बाद हमारा यह जो pen and zoom का option आ गया है, अब इसे हम zoom कर सकते हैं, इस वीडियो को, दोनों हाथ से, इसके बाद इस तरह से हम zoom करके set कर लेंगे, कितना हमको crop करना है, इसके बाद right click करेंगे, यहाँ पर, इसके बाद आप इसे play करके देखें, देखते हैं एक बार, देखिए हमारा जो zoom है, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, last में, वापस से उसी condition में आ जा रहा है, ठीक है, तो इसको दूर करना है, इस problem को, तो इसके लिए हम starting में फिर से आते हैं, इस पर click करते हैं, और फिर से इसी पर click करते है, pen and zoom पर, और यहाँ पर, जो equal to का sign है, इस पर हमको click करना है, अब हमारा जो वीडियो है, वो constant चलेग ठीक है, equal to हटा देंगे, तो नहीं चलेगा, इसलिए equal to रखना है, ठीक है, right click किये, अब इस वीडियो को play करके देखेंगे, तो देखेंगे, हमारा जो वीडियो है, वो constant हो गया है, और crop हो गया है successfully, तो इस तरह से आप भी अपने वीडियो को crop कर सकते हैं, यहाँ से इसके बाद export करेंगे, इसके बाद आप यहाँ पर export पर click करेंगे, तो आपका वीडियो export हो जाएगा, दोस्तो मुझे प्राव मेर है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंदा हुआ, अगर वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो क्लाइक कीजिए, दोस्तों का सेर कीजिए, और चैन